हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का India women versus Australia women T twenty के तीसरे महामुकाबला मैच में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं किस खिलाड़ी को आपको लेके चलना है और किसे ड्रॉप करना है, कौन से खिलाड़ी आज के मैच में आपको जीएल में अच्छा प्रॉफिट करा के देने वाले हैं और किस खिलाड़ी को आज अपनी टीम में सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल करना है, कौन से ऐसे लोवेस्ट सिलेक्शन खिलाड़ी होंगे जिसे अपनी टीम में पंटर के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं और जीएल में अच्छा प्रॉफिट करके जाने वाले हैं। दोस्तों आपको पता ही है कि मैच खेला जा रहा है इंडिया वुमेन और ऑस्ट्रेलिया वुमेन के बीच में, जो तीसरा टी ट्वेंटी होने वाला है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर एक एक का सीरीज बराबर हो गया। इंडिया पहले आठ विकेट से जीती और फिर वहीं पर दूसरा टी ट्वेंटी जो था वो ऑस्ट्रेलिया यहाँ पर जीत गई है छः विकेट से, सीरीज बराबर हो गया है और एक जो मैच है वो अभी खेला जाएगा और इसमें भी बहुत खतरनाक मैच होने वाला है। हम आपको यहाँ पर जीएल का टीम भी टीम प्रोवाइड करने वाले हैं जिसमें कि आप जीएल में अच्छा प्रॉफिट करके जाने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, वीडियो को पूरा वॉच करना है, आपको स्किप नहीं करना है। आप वीडियो को पूरा वॉच करते हैं तो आप जीएल में यकीन माने अच्छा प्रॉफिट करके जाने वाले हैं और यहाँ पे आपको टीम भी देने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पे अभी सब सभी जानकारी आपको दिया जाएगा, पिच रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जितने भी होंगे, मैच कहाँ खेला जाएगा, सभी जानकारी आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो आपको क्या करना है, बस आपको वीडियो को पूरा वॉच करते रहना है। दोस्तों बात करते हैं मैच कहाँ खेला जाएगा, तो D R D Y Patil sport academy Navi Mumbai में खेला जा रहा है, जो सभी मैच यहाँ पे खेले जा रहे हैं। चलिए थोड़ा सा हम पिच रिपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं और जो ऐसे खिलाड़ी होंगे जो टॉप पिक्स होने वाले हैं उसे भी हम यहाँ पर देखेंगे उनका क्या पॉइंट रहा है। तो यहाँ पे देखें हम बात करते हैं टोटल पॉइंट्स का, तो इंडिया वुमेन के देखेंगे last five T twenty international का बात करें तो यहाँ पर देखेंगे एस पाटिल का तो तीन सौ पैंतीस पॉइंट अभी तक इनका हो गया है, ठीक है, जो कि यहाँ पर बहुत अच्छा नंबर है। टी साधु का देखेंगे तो तीन सौ इकतीस पॉइंट हो चुका है। ऑलराउंडर में देखेंगे पी वस्त्राकर का तो दो सौ चौरासी पॉइंट इनका है। वहीं पर देखेंगे हम यहाँ पर एलेक्स पेरी का तो तीन सौ ग्यारह पॉइंट तीन सौ ग्यारह पॉइंट है और ए गार्डनर का दो सौ सड़सठ पॉइंट है और टी एम सी ग्रेथ का दो सौ तिरपन पॉइंट है। ठीक है दोस्तों, ये आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। चलिए थोड़ा सा बात कर लेते हैं बैटिंग ऑर्डर का, तो कौन से खिलाड़ी कब आने वाले हैं और कितने नंबर पे आने वाले हैं। तो एस मंदना जो है इनका देखेंगे एक एक और एक एक, मतलब ओपनिंग करते हुए नजर आती है। और यहीं पे देखेंगे एस वर्मा का, ये आपको सेकंड, मतलब ये भी ओपनिंग करते हुए नजर आती है, लेकिन इनका सेकंड पोजीशन है। ठीक है, वहीं पे बात करते हैं यहाँ पर जे रोडी का, तो ये तीसरे नंबर पर आती है और हर मैच में यहाँ पर तीसरे नंबर पर आ रही है। विकेट कीपर में देखेंगे बी मनी का, तो ये पहले एक नंबर पर आई, उसके बाद फिर दूसरे नंबर पर और फिर यहाँ पर पहले नंबर पर है। यहीं पे देखेंगे एहली का, तो इसको दूसरा नंबर, एक नंबर और दूसरा नंबर यहाँ पे देखने को मिल रहा है, मतलब एक से लेकर दूसरे डाउन पर ये देखने को मिल जाएंगे। यहीं पे बात करते हैं टी एम सी ग्रेथ का, तो ये हमेशा से तीसरे नंबर पर आ रही है और इनका परफॉर्मेंस भी आज के मैच में कुछ अच्छा रही था, अच्छा रहा था और पिछले मैच में भी अच्छा रहा था। ठीक है दोस्तों, ये बात करते हैं, देखिए यहाँ पर बैटिंग पिच होने वाला है और गुड फॉर पेसर के लिए, पेसर यहाँ पर विकेट निकालने वाले हैं और अच्छा विकेट निकालने वाले हैं। वेदर यहाँ पर क्लियर रहने वाला है, बारिश होने की संभावना नहीं है दोस्तों। एवरेज स्कोर इस पिच पर एक सौ इकतीस निकल के आता है, उसे हालांकि ज़्यादा भी बढ़ सकता है। ठीक है, यहाँ पर देखिए पूरा विकेट जो गिरा हुआ है वो उनसठ विकेट गिरा हुआ है इस पिच पर, जिसमें से बाई पेसर जो है वो यहाँ पर सत्ताईस विकेट निकाले हुए हैं और स्पिनर जो है वो बत्तीस पॉइंट, मतलब स्पिनर यहाँ पर ज़्यादा विकेट निकाल रहे हैं। चलिए अब थोड़ा सा हेड टू हेड का बात कर लें तो टोटल मैच सत्रह मैच खेला गया है, जिसमें से देखेंगे ऑस्ट्रेलिया जो है वो बारह बार जीती हुई है और इंडिया वुमेन जो वो तीन बार जीती हुई है, हालांकि एक मैच इंक्लूड होगा तो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि अब अपनी टीम में किसे लेके चलना है और किसे ड्रॉप करना है और कैसे आपको टीम बनाना है। तो विकेट कीपर के सेक्शन में देखेंगे वो आपको ए हेली नज़र आ रहे हैं और ए हेली और बी मनी। तो आज के मैच में जो आपको आप अपनी टीम में लेके चलेंगे वो ए हेली को लेके चलेंगे, बी मनी को ड्रॉप करके चल सकते हैं। आप इसे किसी दूसरे टीम में इस्तेमाल कर सकते हैं। आर घोष का पिछले मैच में कुछ पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस था, उसके बाद कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आया, इसे आप ड्रॉप करके चल सकते हैं। बैटर में एलेक्स कैरी के साथ आप जाएंगे, ये आपको कम से कम डीटी तो देकर ही जाएगी, इसे अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं। एच कोर का कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं चल सकता है, आप इसे ड्रॉप करके चल सकते हैं। एस मंदना इसे अपनी टीम में लेकर चलिएगा। जे रोड्रिगो इनका कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है, लेकिन कभी भी ये पलटवार कर सकती है, ये बेहतर खिलाड़ी है, इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलिएगा। एस वर्मा ये अपने इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलना है और पी लेटफील्ड को अपनी टीम में लेकर चलना है, ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ऑलराउंडर में देखेंगे तो यहाँ पर हम टी एम सी गैत का बात करें तो इनका परफॉर्मेंस कुछ खास अच्छा नहीं आ रहा है, तो आज के मैच में इसे ड्रॉप कर चल सकते हैं, लेकिन दूसरी टीम में हम इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। एक गार्डन का भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है तो आप इसे ड्रॉप करके चल सकते हैं, हालांकि ये खिलाड़ी बहुत ही अच्छी है, कभी भी पलटवार कर सकती है और कभी भी अच्छा पॉइंट देके जा सकती है। डी शर्मा का बात करें तो इनका परफॉर्मेंस लगातार अच्छा आ रहा है, तो इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलिएगा। ए साउथरलैंड इसे अपनी टीम में लेकर चलिएगा, ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पी पी वस्त्राकर को आप चाहे तो ड्रॉप करके भी चल सकते हैं, किसी दूसरे टीम में इस्तेमाल कर सकते हैं और किसी को आपको लेकर नहीं चलना है। ये बात करते हैं बॉलर में, तो बॉलर में देखेंगे रिंकू आर सिंह ठाकुर जो है इनका कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है, लेकिन ये कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है, तो आप इसे अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं एज ए ऑप्शन के तौर पर, आपके लिए अच्छी होने वाली है, ठीक है। एम एस का कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है, हालांकि इनका तीन से चार ओवर फिक्स है, लेकिन फिर भी विकेट इनके बॉलिंग से नहीं गिर रहा है, ठीक है। जी वेयरहैम का देखेंगे तो 115 पॉइंट देके बैठी हुई ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आज के मैच में भी इंपॉर्टेंट होने वाली है। ये खिलाड़ी हर मैच में दोस्तों एक से दो विकेट निकालती है, तो इसे अपनी टीम में लेकर चलिएगा, ये डीटी दे देगी आपकी टीम में, इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलिएगा। के का मात्र पच्चीस परसेंट सिलेक्शन था और हमने आपको बताया इसे अपनी टीम में लेकर चलिएगा और ये चौंसठ पॉइंट दी है। जो जो भी इसे अपनी टीम में लिए होंगे उनका अच्छा यहाँ पर प्रॉफिट हुआ होगा, ठीक है। एस पाटिल अच्छी खिलाड़ी है, इनका परफॉर्मेंस पिछले मैच में भी बहुत अच्छा रहा है, तो इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलिएगा, ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये खिलाड़ी को आपको अपनी टीम में लेकर चलना ही है। अब देखिए यहाँ पे टी साधु का देखेंगे तो यहाँ पर जो पहले मैच खेल रही थी इसमें से पाँच विकेट निकाली थी, उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। दूसरे दूसरे में यहाँ पर देखेंगे पॉइंट मात्र छः है, मतलब कुछ खास एक भी विकेट नहीं गिरा है। पिछले मैच में देखेंगे तो एक सौ छब्बीस पॉइंट यहाँ पे सबसे अच्छा मतलब हाईएस्ट पॉइंट मिला हुआ था, ठीक है दोस्तों। उनके बाद इनका परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं आ रहा है, हालांकि इनका तीन से चार ओवर फिक्स है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि आज के मैच में आपके लिए कौन से खिलाड़ी होंगे जो आपके लिए पंटर तौर पर काम आने वाली है और उसे अपने टीम में इस्तेमाल करना है और वो आपके लिए पंटर तौर पर काम आने वाली है, उसे अपने टीम में रखना ही है, उसे आपको ड्रॉप नहीं करना है, ठीक है दोस्तों। वो हम आपको बता दें कुछ ऐसे खिलाड़ी होंगे जिसे अपनी टीम में लेकर के चलना ही है और पंटर तौर पर काम आने वाली है।
देखिए हम कुछ खिलाड़ी को यहाँ पर लिए हैं, जो चार खिलाड़ी है वो उसे हमने अपनी टीम में लेके चले हैं, जिसमें से आर घोष और जे रोड्रिक्स और पी वस्त्राकर, एस पाटिल, ठीक है। चार खिलाड़ी हमने यहाँ पे पंटर उठाया है और चार में से आप कम से कम दो खिलाड़ी को पंटर तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो सबसे पहले हम जो सजेस्ट करेंगे वो करेंगे जे रोड्रिक को। ये तीसरे नंबर पर आपको बैटिंग करते हुए नजर आएगी इंडिया की तरफ से, तो ये खिलाड़ी आज के मैच में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, इसे अपने टीम में लेकर चलिएगा, इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा। अब जब बात करते हैं पी वस्त्राकर का, तो इसे आप अपने टीम में नहीं भी लेकर चलेंगे तो चलेगा, लेकिन एस पाटिल जो इसे अपने टीम में लेकर चलिएगा, लेकिन एज अ ऑप्शन के तौर पर आप इसे पंटर तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आप दो खिलाड़ी के साथ जा सकते हैं, जी रोड्रिक और यहाँ पे एस पाटिल, लेकिन ये चारों खिलाड़ी जो पंटर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है, तो इसे अपने टीम में जरूर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, खास करके एस पाटिल को अपनी टीम में जरूर लेकर चलना है, ठीक है दोस्तों। ये खिलाड़ी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि आप अपने टीम में कैप्टन तौर पर किसे इस्तेमाल कर सकते हैं और किसी सी बी सी के तौर पर इस्तेमाल करना है, जो आपके लिए आज के मैच में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो बैट्समैन में चलेंगे तो बैटर्स में हम बात बता दें एलेक्स पेरी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आज के टीम में आप सी बी सी तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑलराउंडर में जाएंगे तो ऑलराउंडर में आपको बता दें टी एम सी ग्रेथ और ए गार्डनर, ये कभी भी अच्छा पॉइंट दे सकती है, इसके साथ आप जा सकते हैं। और डी शर्मा तो आपके लिए सेफ ऑप्शन है, इसे अपने टीम में सी बी सी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। बॉलर में आपके किसी साथ जाना है तो बॉलर में आप जा सकते हैं जी वी आर एम के साथ, इसे अपने टीम में सी बी सी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है आज के, तो इसे अपने टीम में जरूर इस्तेमाल करना है, ठीक है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि आपको टीम किस हिसाब से बनाना है और किसे अपने टीम में लेकर के चलना है। तो टीम वन का हम बात करें तो टीम वन यहाँ पे देखेंगे, टीम वन में जो इस्तेमाल किया है पाँच छः का कम्बिनेशन इस्तेमाल किया है, जिसमें से इंडिया का पाँच खिलाड़ी होने वाले हैं और ऑस्ट्रेलिया का जो है वो छः खिलाड़ी होने वाले हैं। विकेट कीपर में देखेंगे हमने दो विकेट कीपर का इस्तेमाल किया है, एलेक्स हेली और आर्गोस मेरे टीम में होने वाले हैं। बैटर में देखेंगे तो बैटर में हमने यहाँ पर चार बैटर का इस्तेमाल किया है, जिसमें से Alex Perry, S Mandhana, J Rodrigues और यहीं पर पी लिचलफील्ड मेरे टीम में होने वाले हैं। ऑलराउंडर में देखेंगे तो हमने यहाँ पर ऑलराउंडर में चार ऑलराउंडर का इस्तेमाल किया है, जिसमें से D Sharma, T M C Greath, A Sutherland और ए गार्डनर मेरी टीम में होने वाले हैं। बॉलर में हमने मात्र एक बॉलर का इस्तेमाल किया, जिसमें से आर सिंह ठाकुर मेरी टीम में होने वाली है, ठीक है दोस्तों। यहीं पे हम बात करते हैं कुछ खिलाड़ी को जिसे आप अपने टीम में सी बी सी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं, एलेक्स पेरी के साथ जा सकते हैं या फिर एक गार्डनर, ये आपके लिए सी बी सी के तौर पर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, इसे अपने टीम में लेके चल सकते हैं। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि टीम टू में आपको किस हिसाब से लेके चलना है और किस खिलाड़ी को आपको लेके चलना है और किसे आपने यहाँ पर ड्रॉप करके रखा हुआ है, वो अभी हम यहाँ पर देख लेंगे। तो हम यहाँ पे विकेट कीपर में देखेंगे तो मात्र एक खिलाड़ी का इस्तेमाल किया है जो मेरे टीम में ए हेली होनी मेरे टीम में होने वाली है और यहाँ पर उन्हें पाँच छः का कम्बिनेशन इस्तेमाल किया हुआ है। बैटर में देखेंगे तो चार बैटर का इस्तेमाल किया है, Alex Perry, H Kaur, S Mandhana और पी लिचलफील्ड को हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया हुआ है। एच कोर को हमने यहाँ पर पंटर तौर पर उठाया हुआ है, ठीक है।
ऑलराउंडर में देखेंगे तो ऑलराउंडर हमने यहाँ पर चार खिलाड़ी को उठाया है, जिसमें से D Sharma, T M C Greth, A Gardner और पी वस्त्राकर हमने यहाँ पर पंटर तौर पर इस्तेमाल किया हुआ है। बॉलर में देखेंगे तो दो बॉलर मेरी टीम में होने वाले हैं, जिसमें से जी वेरहम और आर सिंह ठाकुर मेरी टीम में होने वाली है। ठीक है दोस्तों, तो ये खिलाड़ी कुछ पंटर है वो जो मेरी टीम में होने वाली है। चलिए अब बात करते हैं कि आपको किसी तरफ आप जा सकते हैं, तो एस मंदना और पी लिचलफील्ड आप अपने साथ जा सकते हैं, जो कि रिस्की होने वाली है, लेकिन आप इसके साथ आप जा सकते हैं। सी बी सी के तौर पर आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए आप देखते हैं कि तीसरे टीम में आपको कैसे बनाना है और किस खिलाड़ी को लेकर चलना है, हम किस हिसाब से अपने टीम में लेकर चले हुए हैं। तो यहाँ पर देखेंगे विकेट कीपर में मेरे टीम में होने वाली है बी मनी और बैटर में एलेक्स पेरी, एस मंदना और पी लिचलफील्ड मेरे टीम में होने वाली है। ऑलराउंडर में देखेंगे तो D Sharma, A Gardner, P Vastrakar मेरी टीम में होने वाली है। बॉलर में देखेंगे तो हमने यहाँ पर चार बॉलर का इस्तेमाल किया, जिसमें से M Scott, G Wareham, S Patil और टी साधु का हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया हुआ है। ठीक है दोस्तों, यहीं पर देखेंगे तो यहाँ पर किस खिलाड़ी को आप जा सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं, तो ए गार्डनर या डी शर्मा, एलेक्स पेरी या फिर पी लिचलफील्ड की तरफ जा सकते हैं। सीबीसी के तौर पर ये खिलाड़ी आपके लिए सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल होने वाला है। दोस्तों ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर दिया जाएगा, तो आप हमें टेलीग्राम पर जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं टेलीग्राम पर।